हाई गाई वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल आज मैं आपके लिए लिकर आई हूं नॉन वेज तारीर रेसिपीट अगर आप चानल पर आए हो नहीं सब्सक्राइब करके ही जाना तो कि यहाँ पर आपको ऐसे ही वीडियो मिलती रहेंगे तो चले फिर वीडियो स्टा और अगर आप देखें कितने हैं तो मैंने ऐसे लिए हैं यह फोर कप चावल और अब हम कर लेंगे पेस्ट के तयारे मैंने यहाँ पर ले ली हैं चार मीडियम साइज के टामाटर चार से पाश और इनको हमने अच्छा सा पेस्ट बना लेना है अगर आपको फुरा सा थेक ही इस सब्सक्तिक कि अब पायात पेस्ट कर सकते हो और इसका हम बाउल में टांसफर कर लेंगे फिर हमUAं मीडियं साइज के बात प्रफिश्ट बना लेंगे और हम इसका भी एच्छ सा पीस्ट बना लेंगे लिए इसको भी है उस्वाल ने ट्रांसफर कर लेंगे मैं इसको बना रही है इसको बना लेंगे लिए नहीं कोकर में आट कर दिया है यहां पर 6 टेबल स्पून ओईल यहां पर मैंने ले लिया है गोश्ट चार सफ़यत इलाइची तेजपत्ता सौंफ काली मिर्च लॉंग अचाल का मसाला जीरा दाल चीरी और बड़े वाली इलाइची जिसे कोई काली आट कर देंगे जीरा लॉंग और काली मिर्च इनको हमने हलका सब पकाना है यहां पर आप फ्लेव रखेगा मेडियम टू लो उसी वाद हमने इसमें आट कर देना है मीट और सभी ख़ड़े मसाले इनको भी हम पकांगे करीबन चार मिनट के लिए मेडियम टू हाई फ्लेम पर और जो हमने पेस्ट ना तो फिर हम यहां पर वो सारा पेस्ट कर देंगे अब हमें इसको पकाना है करीबन दो मिनट के लिए फ्लेम पर इसके बात इसमें आट कर देंगे त्य टेबल स्पून हल्दी पावडर टिंट इस पून घरियर पावडर को में टेबल अश्पू अब हमें इस पसाले को तब तक होड़ना जब तक इसका और रिलीज नहीं हो जाए तो आप दिख सकते हो हलका हलका और रिलीज होना स्टार्ट हो चुका है अपने अपनिस को रख दे रहा है थोड़ी देर मीडियम टू लो फ्लेम पर यहां पर हमने कुछ वेजीज भी ले ल इसलिए हिनको हम दोकर जो हमारा मसाला है और यहां पर आप दे सकते हो करीब हमारा सारा ही जो ऑईल है वो रिलीज हो चुका है मसाले से अब हमने इसमें आड कर दी है मटर और गाजर अब आप इसे धखकर पकाईए करीबर एक मिनट के लिए और साथ ही में हम यहां पर ले रहे हैं सुखा हुआ पुदीना मेरे पास रखत में भी आड़ कर रही हूं और मेथी मेथी आप जरूरी अच्छा टेस्ट आएगा इससे आप देख सकते हैं इतना हमने वो धोया इतना अच्छे से पक चुका यहां पर हम थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे इस पानी में मटर और गाजर हमारी अच आड़ कर दीजिए वरना आप इसको इसकी भी कर सकते हैं मतलब मुझे आलू बहुत पसंद है आलू के स्नैक्स और और बी चीजे और जो हमने पालक दोया था पुदीना और कसूरी मेती हम वह भी पर आड़ कर देंगे और फोर कप चावल में हम मैंने यहां पर आड़ किया यहां पर आप नमक चैट कर सकते हो अगर आपको कम लगे तो आप और एट कर सकते हो मुझे यहां पर कम लगाते है फिन मैंने में आधा और डाला फिल डाला मतलब टोटल यह हो चुका था सिक्स टेबल स्पून साल्ट क्योंकि हमारे चावल काफी अच्छी क्वान्टिटी में हैं इसलिए अब हम इसको मिक्स करेंगे और इसकी लीड लगाकर इसमें करीबन तीन से चार सीटी आने देंगे तो लीजी हमारे जो नॉन्वेश ताहरी है बिल्कुल बनकर रही है आप इसे इंचार करिए और उनके साथ शेयर कियों जीनों ताहरी बहुत जादा पसंद है वीडियो अच्छी लग वीडियो को लाइक कर देंगे और ऐसी वीडियो देश्राइब कर देना आप मुझे इ सब्सक्राइब कर लिंक आपको डिस्पूशन बॉक्स मिल जाएगा